दोस्तों आज हम पढ़ेंगे एचएससी के एग्जाम पैटर्न के बारे में। हम पढ़ेंगे इन तीनों एग्जाम का पैटर्न क्या है और किस बेस पर क्वेश्चन आते हैं और कैसे क्वेश्चन आते हैं। अगर हमें एग्जाम का पैटर्न ही नहीं पता हो तो हमारा सिलेक्शन कैसे होगा। हम पढ़कर कुछ जाएंगे और एग्जाम में कुछ आएगा तो हमारा सिलेक्शन कैसे होगा। तो आपके इन सबको एग्जामों का पैटर्न फुल डिटेल के साथ एक्सप्रेशन करता हूँ, जिससे आपकी एग्जाम में सौ प्रतिशत हेल्प मिलेगी। चलो चलते हैं इनके एग्जाम पैटर्न के बारे में पढ़ते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं MPHW के बारे में। तो MPHW में पाँच से सात क्वेश्चन पूछे जाते हैं हिंदी के, पाँच क्वेश्चन आते हैं इंग्लिश के और बीस से पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं साइंस के, आपको याद रखना है। और साइंस में भी सबसे ज़्यादा पूछी जाएगी बायोलॉजी, फिर आएगी केमिस्ट्री और सबसे कम आती है फिजिक्स, तो ना ही के बराबर आती है। मान लो आप फिजिक्स तो आएगी नहीं, आएगी तो एक या एक क्वेश्चन आएगा मुश्किल से, लेकिन बायोलॉजी सबसे ज़्यादा पूछी जाती है। और उसके तो बायोलॉजी भी पूछी जाती है मानव शरीर से, इनकी मानव शरीर से पूछी जाती है लगभग सौ नब्बे प्रतिशत आपको याद रखना है। और हो सके तो मानव शरीर के बारे में फुल डिटेल के साथ पढ़ के जाना, हमारे शरीर में जो भी कुछ होता है आपको आना चाहिए। और एक से एक या दो क्वेश्चन आ सकता है आपकी पढ़ाई से संबंधित, जो भी आपने MPHW में पढ़ा उससे संबंधित आएगा, लेकिन बायोलॉजी सबसे ज़्यादा आती है। और एक दो सौ दो, एक से दो क्वेश्चन आएंगे प्लांट से रिलेटेड आ सकते हैं, लेकिन बायोलॉजी सबसे ज़्यादा, फिर केमिस्ट्री आएगी, आपको याद रखना। और आप हो सके तो मानव शरीर को फुल एक्सप्लेनेशन के साथ पढ़ के जाना और ये भी पढ़ना कि किस या कौन सी बीमारी किसके कारण होती है, जैसे टाइफाइड वायरस से फैलती है, बैक्टीरिया से फैलती है, ऐसे क्वेश्चन भी पूछे गए हैं पिछले एग्जामों में। दोस्तों मैंने जो भी ये एग्जाम पैटर्न बनाया है, मैंने पिछले एग्जामों को देखकर बनाया है और ये आपके लिए सौ प्रतिशत सही है, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा, आपके लिए सौ प्रतिशत सही है। और आगे बात करें बीस से पच्चीस क्वेश्चन haryana gk के आएंगे और पाँच से दस क्वेश्चन आएंगे करंट अफेयर से, प्लस में कंप्यूटर से। और करंट अफेयर आएगी, हरियाणा करंट अफेयर भी आएगी और प्लस में नेशनल करंट अफेयर और प्लस में कंप्यूटर, इनकी दस क्वेश्चन आएंगे तीनों को मिलाकर। और बाकी जो भी एक्स्ट्रा बचे हैं बीस से पच्चीस क्वेश्चन, वो जैसे हिस्ट्री, ज्योग्राफी, नेशनल जीके, इससे संबंधित आते हैं, आपको रट लेने हैं ये। और यही एग्जाम पैटर्न आएगा। अगर आपको सिलेक्शन करना तो इस एग्जाम पैटर्न के हिसाब से पढ़ लेना, जो भी दो तीन दिन बचे आपके लिए, आपके लिए बहुत हेल्प होगी दो तीन दिनों में भी। नेक्स्ट बात करते हैं STAFF NURSE की। STAFF NURSE का पैटर्न सब एग्जाम से अलग है, क्योंकि इसमें बीस से पच्चीस क्वेश्चन तो haryana gk के पूछे जाते हैं और दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे कंप्यूटर से। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट, दस क्वेश्चन तो जरूर आएंगे कंप्यूटर के, आपको याद रखना है, कंप्यूटर जरूर आता है। और पाँच से दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं हिंदी प्लस में इंग्लिश, हिंदी प्लस में इंग्लिश आएंगे पाँच से दस, ये भी ज़्यादा है, दस से कम आ सकती है, पाँच से सात रह सकते हैं, लेकिन दस से ऊपर मुश्किल ही जाएंगे। और आगे बात करें पाँच से दस क्वेश्चन आएंगे मैथ प्लस में रीजनिंग, और ये भी दस से ज़्यादा नहीं होंगे, दस से कम रह सकते हैं, पाँच से सात ही रह सकते हैं, और लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा आएंगे तो दस से तो ऊपर ही नहीं जाएंगे। मेरे हिसाब से ये हमेशा दस से कम ही आते हैं, आपको याद रखना है। और इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है वो है चालीस से पैंतालीस most important staff nurse subject.
आपने जिस सब्जेक्ट में पढ़ाई की है, जो भी आपने कोर्स किया है एन एम जी एन एम, उससे संबंधित 40 से 50 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। संबंधित क्या होता है, जैसे बीमारियों के बारे में पूछा जाता है ज़्यादा से ज़्यादा इसमें, वो भी साइंस में। जैसे हमें इसमें आपको भी मानव शरीर के बारे में तो पढ़कर जाना ही है, ह्यूमन बॉडी तो आपको फुल डिटेल के साथ पढ़ के जानी है, लेकिन मैं इसमें आपको MPHW से कुछ एक्स्ट्रा पढ़ के जाना है साइंस के, या जो आपने कोर्स किया है इससे पूछे जाते हैं इसमें 40 से 45 क्वेश्चन, और आपका यही पोर्शन या यही सब्जेक्ट आपका सिलेक्शन करवा सकता है। क्योंकि इसमें जैसे कोरोना वायरस के बारे में आपको पढ़ के जाना, इससे पूछा जा सकता है कि कोरोना वायरस किसके कारण फैलता है, वायरस से या जीवाणु से, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसमें। और आप ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ जाना, जैसे बीमारियाँ होती है हार्मोन की कमी से होता है, और आप अपने एग्जैक्ट जो भी आपने दवाइयाँ पढ़ी है उनसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है। और मैंने जो भी पिछला जिसका पेपर देखा 2019 में होता, उसमें कंप्यूटर, कंप्यूटर और ये जो भी क्वेश्चन आए हैं ये इंग्लिश में आते हैं शायद 100%, आपको ये भी याद रखना है। रोज़ के तो आप अपने सब्जेक्ट या बीमारी से बायोलॉजी आप 100% पक्की करके जाना, क्योंकि यही पोर्शन आपका सिलेक्शन करवा सकती है। और इसी पोर्शन से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं STAFF NURSE में। और ये सबसे अलग पैटर्न है इसी इस पेपर का STAFF NURSE का, क्योंकि इसमें इस पोर्शन से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और साइंस से तो बहुत ही ज़्यादा आपको याद रखना है। और STAFF NURSE आप खींच लो तैयारी, क्योंकि यहीं से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो ये पोर्शन आपको पढ़ लेना। और मैं आपको इनका पेपर भी कराऊंगा, तीनों एग्जामों का जो पैटर्न बता रहा हूँ उनका एक एक पेपर कराऊंगा आपको, तो आप देख लेना उसके हिसाब से कितना क्या कुछ आएगा, ताकि आपको एग्जाम में हेल्प मिल सके। और नेक्स्ट बात करते हैं, तो अब बात करते हैं आगे female supervisor के बारे में। ये एग्जाम भी वैसे तो सेम आता है, इसमें एक पोर्शन अलग है, वो आपको मैं बता देता हूँ। 5 से 7 क्वेश्चन पूछे जाते हैं हिंदी के, 5 क्वेश्चन आएंगे इंग्लिश के, और 15 से 20 क्वेश्चन आएंगे साइंस के, आपको याद रखना है। और 20 से 25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं haryana GK के, और 5 से 10 क्वेश्चन पूछे जाएंगे करंट अफेयर के, प्लस में Haryana current affair, national current affair, और कंप्यूटर से 1 से 2 क्वेश्चन आ सकता है। और इसमें जो भी साइंस के क्वेश्चन आते हैं ये भी बायोलॉजी से आते हैं, केमिस्ट्री से भी कम आते हैं, लेकिन बायोलॉजी प्लस में केमिस्ट्री से आते हैं, आपको याद रखना है। और इसका मेन पोर्शन है ये 10 से 15 क्वेश्चन इसमें होम साइंस से रिलेटेड या जो भी सब्जेक्ट उससे संबंधित आपके, आपको यही रट लेना, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा। जैसे होम साइंस आप हो सके तो 10वीं प्लस में प्लस टू यानी कि 10वीं और 12वीं के होम साइंस तो रट के जाना, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे एक बच्चे का पहला शिक्षक कौन होता है, ऐसे क्वेश्चन आए पिछले एग्जामों में। एक बच्चे को कितनी कैलोरी होती है, एक बड़े व्यक्ति को कितनी कैलोरी चाहिए, प्रोटीन किसमें सबसे ज़्यादा होता है, और होम साइंस के जो भी महिला से संबंधित काम उससे पूछ जाते हैं। आप होम साइंस से जरूर रट के जाना, और बाल विकास के बारे में भी रट के जाना, और महिला एवं बाल विकास विभाग के बारे में भी आपको पढ़ के जाना है, क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे महिला एवं बाल विकास मंत्री कौन है, इसने कौन से अभियान चलाए हैं, कौन सी योजनाएं शुरू की है, क्योंकि इससे संबंधित क्वेश्चन पूछे गए हैं। और जो बाकी भी बाकी क्वेश्चन बच चुके हैं वह तो आपको पता ही होगा एक्स्ट्रा, जैसे हिस्ट्री, ज्योग्राफी या उनसे पूछे जाते हैं, लेकिन आपको यही रट के जाना है। ये 10 से 15 क्वेश्चन इसके आपके सब्जेक्ट से आएंगे। होम साइंस रट लेना आप उसके तो 10वीं और प्लस टू की, और महिला एवं बाल विकास विभाग के बारे में फुल डिटेल से पढ़ लेना। और मैं आपके लिए इनका एक एक क्वेश्चन पेपर यानी कि जो पहले एग्जाम हो चुका है उनको कराने की कोशिश करूंगा, ताकि आपको एग्जाम में हेल्प मिले। तो थैंक यू सो मच आपका वीडियो देखने के लिए।